Brought to you by Agilis Diagnostics भेल टेस्ट की बाद आती है तो मैं फ्रोसा करता हूँ इंडियांस लाज़स्ट डागनोस्टिक्स कमपनि Agilis Diagnostics खुद को टेस्ट करते रहो नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं किस्मत कनेक्शन और मैं हूँ आपके साथ शैलेंद्र पांडे आज हम बात करेंगे रवी प्रदोश की रवी प्रदोश का महत्व क्या है रवी प्रदोश पर किसकी पूजा उपासना की जाती है और रवी प्रदोश का पालन करने से किस तरह की समस्या हल होती है आज इस विशे पर बात करेंगे बात करेंगे 12 राशियों के दैनिक राशी फलकी और कारिक्रम के अंत में आपको बताएंगे एक लकी टिप के बारे में और एक सक्सेस मंत्र के बारे में तो चलिए कारिक्रम की शुरुवात करते हैं और सबसे पहले जानते हैं पंचांग दिनांक 29 सितंबर 2024 दिन रवीवार तिथी है आश्विन कृष्ण पक्ष की द्वादिशी तिथी शाम के चार बजगर 47 मिनट तक नक्षत्र है मघा नक्षत्र चंद्रमा सिंग राशी में संचरण कर रहे हैं राहु काल का समय शाम के चार बजगर 30 मिनट से लगभग 6 बजे तक पश्चिम दिशा की तरफ यात्रा करने की मना ही है लेकिन अगर यात्रा करना जरूरी है मजबूरी है तो जरासा पान का पत्ता खाकर और भगवान का समरण करके यात्रा करेंगे तो मुश्किल से बचे रहेंगे अब जानते हैं 29 सितंबर 2024 दिन रवीवार को प्रातह काल 5 बचकर 30 मिनट पर ग्रहों की इस्थिती क्या है बुद्ध सूर्य और केतू कन्या राशी में विद्यमान है शुक्र तुला राशी में विद्यमान है शनी कुम्भ राशी में राहु मीन राशी में ब्रिहस्पती व्रिशब राशी में मंगल मिथुन राशी में और चंद्रमा फिलहाल संचरण कर रहे हैं सिंग राशी में ग्रहों की इसी इस्थिती के आधार पर आगे हम जानेंगे कि आपका दिन कैसा रहने वाला है मेश राशी इस समय यात्रा से आपको लाब होगा मानसिक चंताएं आपकी दूर होंगी धन का लाब होता हुआ दिख रहा है भगवान सूर्य को अगर जल अरपित करने तो दिन बेहतर होगा व्रिश अबराशी स्वास्थि का ध्यान बनाए रखें वाडी और क्रोध पर नियंत्रन रखें कीमती वस्तुमें समभाल कर रखें खो सकती हैं किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड का दान कर दें तो दिन की मुश्किलें कम हो जाएंगी मिथुन राशी परिवार का सहयोग मिलेगा यात्रा के योग बन रहे हैं रुका हुआ धन आपको प्राप्त होगा खाने पीने की वस्तुका अगर दान कर दें तो दिन बेहतर होगा करकराशी करियर की समस्याएं हल होंगी धन लाब के योग बन रहे हैं स्थान परिवर्तन के योग भी बन रहे हैं किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो दिन बेहतर होगा सिंग राशी मानसिक चंताएं दूर होंगी करियर में आपके सुधार होगा रुके हुए काम आपके पूरे होंगे भगवान सूर्य को अगर जल अरपित कर दें तो दिन बेहतर होगा कन्याराशी वाहन सावधानी से चलाएंगे कारोबार में तनाव से बचाव करें मित्रों के साथ विवाद से बचेंगे किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड का दान कर दें तो दिन की मुश्किलें कम हो जाएंगी तुलाराशी सेहत आपकी अच्छी बनी रहेगी करजों से आपको मुक्ती मिलेगी संपत्ति का लाभ आपको हो सकता है खाने पीने की वस्तुका अगर दान कर दें तो दिन बेहतर होगा व्रिश्चिक राशी करियर में बड़ी सफलता मिलेगी कोई रुका हुआ काम आपका पूरा होगा विवाह आपका तै हो सकता है खाने पीने की वस्तुका दान कर दें तो दिन और भी बेहतर होगा धनुराशी करियर की समस्याएं हल होगी रुका हुआ धन आपको प्राप्त होगा यात्रा के योग आपके लिए बन रहे हैं किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो दिन बेहतर होगा मकर्राशी स्वास्थ का ध्यान बनाए रखें परिवार में विवादों से बचाव करें लिखा पढ़ी में सावधानी रखें किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड का दान कर दें तो दिन बेहतर होगा कुम्भराशी धन लाब के योग बन रहे हैं संपत्ति का लाब हो सकता है करियर में इस समय कुछ परिवर्तन होगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो दिन बेहतर होगा मीन राशी धन की समस्याएं हल होगी मानसिक चिन्ता आपकी दूर होगी करियर की स्थिती में आपके सुधार होगा खाने पीने की वस्तु का दान करें तो दिन बेहतर होगा